क्या इस मूव पर भरोसा किया जाए या नहीं? आ, Kiran Jadhav हमारे साथ है। किरण, आपने तो इस स्टॉक को आधा होते देखा है, अब क्या ये ग्यारह परसेंट जो तेजी दिखा रहा है, लोग जो फंसे थे मौका दे रहा है एग्जिट का?
ऐसे ही समझना चाहिए Harshada ji, very good afternoon. जो जिस तरीके के चार्ट पैटर्न्स है, lower top lower bottom consistence है, पर एक ही बात इसमें सराहनीय है कि पिछले महीने का जो बॉटम है और इस महीने का जो बॉटम है वो सेम है। इसको हम टेक्निकल पैरामीटर्स में डबल बॉटम कहते हैं। पर इसके लिए एक और एक इंपॉर्टेंट बात है जो कि अठारह रुपए पंद्रह पैसे, अठारह रुपए बीस पैसे, ये क्रॉस करना बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। ये जो स्विंग टॉप है ये अगर क्रॉस कर देता है तो हायर टॉप हायर बॉटम या सेम बॉटम हायर टॉप ये फॉर्मेशन हो जाएगा और फिर फिर हम बात करेंगे तेईस चौबीस लेवल्स की। तो अभी के लिए मैं थोड़ा सा कॉशियसली बुलिश रहूंगा। अगर कोई अभी खरीदना चाहता है तो सोलह रुपए पचास पैसे का स्टॉप लॉस नजदीक वाला लेके बाय करना चाहिए और अठारह रुपए बीस पैसे तीस पैसे के ऊपर चलेगा तब इधर से एक बहुत बड़ी मूव आने की संभावना इस स्टॉक में बनती है।
बिल्कुल, और इसके फंडामेंटल्स पे भी नजर रख।
आ, अच्छी तेजी दिखाकर ये थोड़ा शांत हुआ स्टॉक और अब फिर से नई तेजी की शुरुआत, छह सौ की तैयारी यहां पर होती हुई। किरण, आपने भी कुछ स्पॉट किया है तो बताइए फटाफट।
बिल्कुल, मेरा जो सबसे अच्छा स्टॉक रहेगा आज के सत्र में, मेरा मानना है कि अभी एक घंटे के सत्र में वो रहेगा गोदरेज कंज्यूमर प्रोडक्ट्स। बहुत ही शानदार चार्ट पैटर्न है, स्विंग टॉप इसने तोड़ दिया है और जिस तरीके से ये स्टॉक चल रहा है मेरा मानना है कि चौदह दस, चौदह पंद्रह के लेवल्स आपको कल तक देखने को मिल जाने चाहिए। आज के लिए मेरे टारगेट्स करीबन चौदह सौ पांच के देखने को मिल ही जाने चाहिए।
चौदह सौ पाँच के टारगेट्स आज। पिछले दस मिनटों में यहाँ पर डेढ़ परसेंट की और गिरावट आई है। किरण, शॉर्ट साइड की पोजीशन खड़ी करें।
GAIL में मेरा मानना है कि बिल्कुल शॉर्ट पोजीशंस बनानी चाहिए। जिस तरीके से एक अपमूव हमने परसों के गुरुवार के दिन देखी थी, उसके बाद शुक्रवार एक टिमिड सेशन रहा और आज से सत्र में काफी अच्छी वॉल्यूम्स के साथ सेलिंग देखने को मिली है। जिस तरीके से पहले फर्स्ट हाफ में हमने एक जोरदार गिरावट देखी, उसके बाद कंसोलिडेशन देखा और वापस एक बार गिरावट हावी होती नजर आ रही है। मेरा मानना है कि तीन सौ इक्यासी के स्टॉप लॉस के साथ शॉर्ट पोजीशंस बनाने चाहिए और टारगेट्स के लिए मैं एक्सपेक्ट करता हूँ लेवल्स ऑफ तीन सौ सत्तर यानी और पाँच छह रुपए की गिरावट अभी भी देखने को मिल जानी चाहिए।
सौ सत्तर के लेवल है। मुदित, किरण आप भी कोई टारगेट देंगे इस समय? Prime Focus अच्छी तेजी में,
Prime Focus बिल्कुल स्ट्रॉन्ग चार्ट पैटर्न है और एक्सट्रीम लॉन्ग टर्म चार्ट्स अगर देखते हैं तो एक बहुत इंपॉर्टेंट नजर आता है कि जो पिछला जो टॉप था पिछले रैली का, वो बराबर उसी उस, उस, उस टॉप पे ही सपोर्ट लेके वापस एक बार यू टर्न ले रहा है। तो मेरा मानना है कि मुदित ने क्या टारगेट दिया ये मुझे अभी सुने नहीं दिया, पर मेरा मानना है कि एक सौ बीस से एक सौ तीस के लेवल्स के करीब आपको देखने को मिल जाना चाहिए इसको।
पहला टारगेट बानवे का।
ओ हो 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 हो
एजिंग कॉर्पोरेशन एक और शेयर जिसमें तेजी देखने को मिल रही है, क्या यहाँ पर इतना ही कैचअप का स्कोप है? किरण फटाफट बताइए।
ड्रेजिंग कॉर्पोरेशन में आ, ऐसा कोई खास मूव नहीं देखने को मिल रहा है। छोटा सा एक ट्रेडिंग मूव रहेगा आ, आज या कल तक, जो कि और एक चार पांच रुपए और ऊपर बढ़ सकता है। तो फोर एटी फाइव के टारगेट्स मान के चलना चाहिए। जैसे आपने कहा सेवेंटी फोर से एटी तो आ ही गया है, तो मेरा मानना और एक पांच रुपए चला चल सकता है और उधर एक बार प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल जानी चाहिए।
अच्छा देखिए, ड्रेजिंग कॉर्पोरेशन की नजर कहाँ है बताइए।
Pradeep ji, thank you so much. S B I पे मेरी नजर है। S B I, आप पी एस यू बैंक की बात ही कर रहे थे और S B I मुझे लगता है कि इधर से काफी अच्छी अपसाइड देखने को मिल जानी चाहिए। uh, मेरा स्टॉप लॉस तीन सौ पाँच का रहेगा, तीन सौ सात रुपए पे ट्रेड कर रहा है। आज के लिए टारगेट्स तीन सौ बारह के देखने को मिल जाने चाहिए और कल के लिए अगर देखा जाए तो तीन सौ पंद्रह से तीन सौ अठारह के लेवल्स आपको देखने को मिल जाने चाहिए।
ओके, आ, हमारे साथ इस समय हमारे एक्सपर्ट्स बने हुए हैं।
तीन सौ पंद्रह से
किरण वागले साहब भी जुड़ चुके हैं। ओके किरण, आपसे जानना चाहेंगे इन दोनों स्टॉक्स पे क्या लेवल सब होंगे, क्या कोई स्टॉप लॉस आप सुझाएंगे, आपके इमीडिएट टारगेट आई सी आई सी आई और एक्सिस पे क्या बनते हैं?
देखिए, जो काउंटर देखने लायक है वो Axis bank. Long term charts अगर देखते हैं तो बहुत ही शानदार चार्ट पैटर्न है। पिछले यानी तीन तीन साल से, यानी मार्च दो हज़ार पंद्रह के सारे टॉप्स ज्वाइन करते हैं तो इस ट्रेंड लाइन को हमने पिछले हफ्ते ही क्रॉस किया है। ये हमारे रडार पे है और मैं इसको six hundred thirty two thirty three के ऊपर बाय करने की सलाह देने वाला हूँ हमारे क्लाइंट्स के लिए। पर ये जिस तरीके का चार्ट पैटर्न है, मेरा मानना है कि बहुत ही स्ट्रांग चेंज देखने को मिलेगा। तो मेरा मानना है कि अभी थोड़ी थोड़ी बहुत क्वांटिटी से बाय करना चाहिए और सिक्स थर्टी के ऊपर यानी पाँच छह रुपए ही रह गए, पर इसके ऊपर जब क्लोज मिलेगा टेक्निकली तब एक स्ट्रांग बाय बनेगा। और मेरा टारगेट अगर एक साल डेढ़ साल के व्यू के से लेते हैं तो मेरा मानना है कि फोर डिजिट फिगर में ये स्टॉक देखने को मिल जाना चाहिए। तो बहुत ही शानदार चार्ट पैटर्न है, कोर पोर्टफोलियो में रखने जैसा स्टॉक रहेगा Axis Bank. जहां पे आई सी आई सी आई,
फोर डिजिट यानी हजार रुपए।
हाँ बिल्कुल।
ओके,
और आईसीआईसीआई बैंक की बात करें तो आईसीआईसीआई बैंक भी मेरा मानना है कि अच्छा खासा मूव दे, देने की तैयारी में है। अभी के लिए कोई चार्ट पैटर्न नहीं है तो टारगेट्स नहीं सजेस्ट कर सकता, पर मेरा मानना है कि इधर भी एक ट्रेडिंग स्टॉप लॉस के साथ होल्ड करना चाहिए पोजीशन। आपका स्टॉप लॉस अभी के लिए तीन सौ पंद्रह रहेगा। और प्रदीप जी, हमने जो गोदरेज कंज्यूमर का अभी थोड़ी देर पहले रिकमेंडेशन दिया था चौदह सौ पाँच के टारगेट चौदह सौ सात के ऊपर के लेवल्स पे ट्रेड करता नजर आ रहा है।
तो जरा उस पर मोहर लगा दीजिए डायरेक्टर साहब। चौदह सौ सात के हाई इसने बना लिए हैं, चौदह सौ पाँच के टारगेट हासिल हो चुके हैं अभी उसी लेवल के आस।
किरण, क्या देखा आपने, क्या क्या जोड़ेंगे?
हर्षदा जी, इंडिगो बाय करके चलना चाहिए। आ, मेरा मानना है कि इस हफ्ते के लिए बाय करना चाहिए। इसका टारगेट्स करीबन
जी।
पचास के देखने को मिल जाने चाहिए और आपका स्टॉप लॉस सिर्फ एक हजार सत्तर पे रहेगा। तो बहुत ही अच्छे रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो का स्टॉक रहेगा ये।
ग्यारह सौ पचास ये टारगेट कहा आपने, उस समय थोड़ी सी दिक्कत थी आपकी लाइन में।
किरण?
बिल्कुल ग्यारह सौ तीस से ग्यारह सौ पचास के टारगेट्स और स्टॉप लॉस एक हज़ार सत्तर
हाँ ठीक, ग्यारह सौ तीस।
भी थोड़ी सी तेजी बाकी है, इस तेजी को आप एक्सटेंड करना चाहेंगे किरण, कैरी करेंगे या फिर आज ही काट लें?
करना ही चाहिए कंटिन्यू। वैसे भी टाटा स्टील का भी चार्ट अच्छा देखने को मिल रहा है, जैसे वागले जी भी कह रहे थे, हिंडाल्को भी चार्ट भी अच्छा देखने को मिल रहा है, तो metal sector as a pack अच्छा देखने को मिल रहा है। तो इधर दो सौ एक के स्टॉप लॉस के साथ लॉन्ग पोजीशन बना के रखने चाहिए। मेरा मानना है कि कल तक के लिए टारगेट्स करीबन दो सौ बारह से दो सौ पंद्रह के देखने को मिल जाने चाहिए।
एक और सेक्टर है जिसपे हमारे एक्सपर्ट्स जाते जाते एक और चार्ट, किरण अगर आप जल्दी से देखें, मौका है क्या, कोई पोजीशन लेके जाएंगे?
Bombay Dyeing अच्छा काउंटर देखने को मिल रहा है चार्ट के हिसाब से। करंट लेवल से मेरा मानना है कि इधर से आपके टारगेट्स करीबन two seventy two two eighty के देखने को मिल जाने चाहिए कल तक। पर और एक काउंटर मेरे रडार पे आ रहा है, वो है Cummins इंडिया, जो कि लेके ही जाना चाहिए। अभी करीबन Cummins की बात करें तो Cummins अभी सात सौ ग्यारह बारह के करीब ट्रेड कर रहा है। आ, हमारा स्टॉप लॉस रहेगा सात सौ दो का और टारगेट्स के लिए, कल के टारगेट्स के लिए सात सौ तीस की बात करूंगा।
ओके।